कुल मिला जुला के बागेश्वर बाबा कुल मिला जुला के तीस बत्तीस साल का लौंडा है, जिसने आज तक पांच किताबें तो पढ़ी ना होगी, उसको पता ही नहीं है कि क्या चीज़ होता है धर्म। जगुआर या फाइटर प्लेन डिफेंस मिनिस्ट्री खरीदती है तो उनको अपने पायलट पर विश्वास नहीं है, वो एक नींबू पर विश्वास है, नींबू और काला धागा बांध देते हैं, यानी तो नींबू और काला धागा फाइटर प्लेन को क्यों नहीं चलाती है? हिंदू का मतलब है शोषण से परिपूर्ण समाज, वह समाज जिसमें शोषण की भरपूर संभावना हो, वह समाज जिसमें उपेक्षा की संभावना हो, उसको हमने देखा नहीं, उसको हम मान लें अपने माता पिता ही कैसे हो सकता है? विष्णु को से आदमी पैदा होता है कि पुरुष पैदा, किसने देखा विष्णु को? ब्रह्मा विष्णु महेश कौन थे? जमीन पे कोई मिला था? किसी को पता है? सब सब जो कल्पनाओं पर आधारित चीज को उनके अवतार बना दिया। हिंदुओं को जगा रहा, हिंदू पहली चीज कोई है ही नहीं भाई, इस देश में कोई हिंदू नाम की कोई चीज नहीं है। विदेशों से कितना धन इन सबों के लिए आ रहा है हिंदू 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 के नाम पर, तो इन विदेशों से सारे लोगों का केवल यह लोग अपने खाता अपने खाता वही बता दें भारत सरकार के पास कितना पैसा है, उससे ज्यादा हमारे मंदिरों के पास पैसा है और मंदिरों के पास अकूत संपत्ति, अथाह संपत्ति। हिंदू धर्म तो उस जमाने में था ही नहीं भाई, तो कहां से हिंदू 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 बीच में ये मिथ्या प्रचार है कुछ लोगों को। और हिंद
अगर मान लीजिए हिंदू धर्म अगर बनता है, हिंदू राष्ट्र बनता है, तो फिर मूल निवासियों की क्या स्थिति होगी?
हम्म मूल निवासी फिर वही ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र के हिसाब से चौथे वर्ण में रह करके जो उनकी सेवाएं थी वो सेवाएं अर्पित करें।
नहीं, अब तो सिर्फ सनातनी है ना सर।
अगर और सनातन नाम का कुछ है ही नहीं, सनातन धर्म तो केवल और केवल आदि धर्म है। सनातन धर्म हिंदू तो कभी हुई नहीं, हिंदू धर्म ही नहीं है। Baba Bageshwar का ये जो है पूरा का पूरा ये जो सरकार से प्रायोजित एक कार्यक्रम चल रहा है और उसमें पूरी तरह से केंद्र और राज्य सरकार दोनों सरकारें Baba Bageshwar को आगे बढ़ा रही हैं, हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र। और चाहे उसमें जितने भी आ जाएं उनके पीछे पांच आदमी नहीं हैं, ये सब के सब बाबाओं, जितने मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि बाबा जितने भी ये सब बने हुए हैं, कुल मिला जुला के बागेश्वर बाबा कुल मिला जुला के तीस बत्तीस साल का लौंडा है, जिसने आज तक पांच किताबें तो पढ़ी ना होगी, उसको पता ही नहीं है कि क्या चीज़ होता है धर्म और कैसे कैसे क्या चीज़ हम बातें कर रहे हैं। तो वो वो चमत्कार नहीं कर रहे हैं, ये सब के सब बलात्कार कर रहे हैं, ये सब के सब उल्टे सीधे आदमी हैं।
चमत्कार करते हैं सर वो। आपका पर्चा निकाल देंगे उनका।
और वो जो है जितने भी ये बाबा लोग हैं या ये हिंदुओं के जितने भी या जो भी धर्म धार्मिक संगठन हैं, ये मनी लॉन्ड्रिंग के अड्डे हैं और ये सीधे सीधे राजनीतिज्ञों और मंदिरों और मठों से ये सब डील होते हैं। सब काला धन की कमाई है। हम कह रहे हैं कि मैं अपने बारे में कह दूं, मैं किसी से अगर पचास हज़ार क्या दस हज़ार भी मांग दूं तो मुझे कोई देने वाला नहीं सम्मेलन करने के लिए।
लेकिन बाबाओं के पास इतनी अकूत संपत्ति आ कहाँ से रही है? कौन है इतना बड़ा दानी जो दे रहा है? या एक रुपए दो रुपए देने वाले चढ़ावा से तो इतनी बड़ी भीड़ का खर्चा नहीं चल जाएगा, कभी हो ही नहीं सकता।
भक्त दे रहे हैं भक्त।
तो ये जो इतने भी धर्म के धंधे हैं या धर्म के लोग मठाधीश लोग हैं, तमाम बाबा हैं, चाहे राम रहीम बाबा हों चाहे आसाराम बाबा हों, ये बाबाएँ जो हैं, पहली चीज़ तो ये सब के सब बलात्कारी हैं, सब ये बलात्कार में लिप्त हैं, यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ। और दूसरा इनका काम है काले धन को सफ़ेद करना। जितने बाबाओं के मठ को देख लो, ये मठ जो है कहीं न कहीं से रजिस्टर्ड हैं, भारत सरकार से, प्रदेश सरकार से। उनके पास एफ सी आर ए भी होगा, उनके पास ए टी जी भी होगा, उनके पास वो जो है <clears throat> क्या नाम है, हम्म, और वो हिंदुओं को जगा रहा।
वो हिंदुओं को जगा रहे हैं, आपको आपत्ति क्या है?
हिंदू पहली चीज़ कोई है ही नहीं भाई, इस देश में कोई हिंदू नाम की कोई चीज़ नहीं है। अगर ये हिंदू तो भ्रम फैलाने वाली चीज़ है। हिंदू का मतलब है शोषण से परिपूर्ण समाज, वह समाज जिसमें शोषण की भरपूर संभावना हो, वह समाज जिसमें उपेक्षा की संभावना हो, वह समाज वह बनाना चाह रहे हैं। हिंदू धर्म का मतलब है कि अंधकार युग में ले जाना पूरे देश को, पूरे पूरे भारतवर्ष को। जब एक तरफ देश क्या पूरे विश्व जो है चांद पर घर बनाने को सोच रहा है, तो हम कह रहे हैं कि जो है पाइप डाल करके नाले से गैस उत्पन्न कर लो, ये प्रधानमंत्री जी हमारे कहते हैं। यानी सबसे बड़े वैज्ञानिक तो वही हो गए हैं। जगुआर या फाइटर प्लेन डिफेंस मिनिस्ट्री खरीदती है तो उनको अपने पायलट पर विश्वास नहीं है, वो एक नींबू पर विश्वास है, नींबू और काला धागा बांध देते हैं। यानी तो नींबू और काला धागा फाइटर प्लेन को क्यों नहीं चलाता है, क्यों पायलट को लगाते हैं, क्यों उस बेचारे की ज़िंदगी वो कर रहे हैं? तो इसलिए हिंदू राष्ट्र की परिकल्पना करना ही व्यर्थ की बात है। इसमें एक कह सकते हैं भावनात्मक ढंग से, चूंकि यहाँ की जनता एकदम से अशिक्षित है, यहाँ की जनता के पास इतनी सोच और समझ, मतलब पढ़े लिखे लोग जब इस तरह की बातें करते हैं तो अनपढ़ कर रहा है तो उसमें मुझे कोई बहुत बड़ी मतलब अतिशय।
हिंदू जाग रहा है, आप उन्हें अनपढ़ बता रहे हैं।
और हिंदू राष्ट्र, हिंदू का मतलब ये है, राजा दाहिर का अगर नाम सुना होगा तो राजा दाहिर था जिसने ये जो है नदी के, सिंधु नदी के किनारे पर जो ये बसते थे और चोरी करके, जो चोरी से वो कर करा करके नदी में भाग जाते थे। तो ये काले लोग जितने भी थे वो जो है इस तरह के काम करते थे, चोरी डकैती फिरौती जो आज भी वो करते हैं, वही लोग हिंदू हैं। इनका कभी ये श्रमिक वर्ग रहा ही नहीं है। हिंदू वर्ग में हमेशा जो लूट खसोट जितने भी हैं और जो अवैध ढंग के जितने भी धंधे देश में हुए हैं, चाहे प्राचीन काल चाहे जितने भी काल से हिंदुओं की शुरुआत हो, हिंदुओं को पहली चीज शुरुआत तो जो है कुल मिला जुला के कह लो चार पाँच सौ साल से कह लो, उससे पहले धर्म के नाम पर अगर कहोगे तो धर्म जो है, अगर हम सबसे ज़्यादा वैज्ञानिक डॉक्यूमेंट दस्तावेज है तो भारत की जनगणना है। 1871 की जनगणना सबसे पहले हुई थी और उस 1871 की जनगणना में इस बात पे बड़ी ज़बरदस्त बहस हुई है कि हिंदू हम हैं कि हिंदू नहीं है, जिसमें उन्होंने कहा किसी भी सूरत में हमारी गिनती हिंदुओं के साथ नहीं होनी चाहिए। और उस वो समय भी वहाँ पर जो है मतुआ धर्म जो है वो अठारह सौ इकहत्तर धार्मिक जनगणना में इनकी गिनती अलग से हुई। उसके बाद जितने जो यहाँ के मूल निवासी हम कहते हैं, चाहे जिसको डिप्रेस क्लास विदेशी उसमें अंग्रेजी हुकूमत ने कहा है, वो डिप्रेस क्लास समाज में उसमें जो है तो आज के जो शेड्यूल कास्ट हैं, शेड्यूल ट्राइब हैं, बैकवर्ड क्लास हैं, माइनॉरिटी, ये सब के सब यानी 90 परसेंट से ज़्यादा की जनसंख्या जिसको आप मूल निवासी कहते हो, जिनका अगर धार्मिक तौर से कहोगे तो धार्मिक तौर से या तो वो आदि धर्मी है, आदि धर्म भी था, या तो वो सतनामी है, सतनाम धर्म भी था, या कबीर पंथी या कबीर पंथ भी बड़े पैमाने पर चला था सेंट्रल इंडिया में, या वो जो मतुआ धर्म को मानने वाले थे ये लोग थे। हिंदू धर्म तो उस जमाने में था ही नहीं भाई, तो कहाँ से हिंदू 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 बीच में ये मिथ्या प्रचार है कुछ लोगों को। और हिंद
अगर मान लीजिए हिंदू धर्म अगर बनता है, हिंदू राष्ट्र बनता है, तो फिर मूल निवासियों की क्या स्थिति होगी?
हम्म मूल निवासी फिर वही ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र के हिसाब से चौथे वर्ण में रह करके जो उनकी सेवाएँ थी वो सेवाएँ अर्पित करें।
नहीं, अब तो सिर्फ सनातनी है ना सब।
अगर और सनातन नाम का कुछ है ही नहीं, सनातन धर्म तो केवल और केवल आदि धर्म है। सनातन धर्म हिंदू तो कभी हुई नहीं, हिंदू धर्म ही नहीं है। हिंदू धर्म का मतलब तुम लोग अगर कहते हो तो गैर बराबरी के समाज का निर्माण करना है हमको है। हिंदू को अगर धर्म के नाम पे तुम कहते हो, शोषण से परिपूर्ण यह धर्म है। शोषण इसमें केवल इसकी व्याख्या है जिसमें महिलाओं को केवल
क्या वजह है कि आप सिर्फ हिंदू धर्म को टारगेट करते हैं, दूसरे धर्म पर कभी बोलते नहीं?
दूसरे धर्म में कभी भी उत्पीड़न की संभावना थी ही नहीं को।
लेकिन अंधविश्वास पाखंडवाद तो उसमें भी है ना।
और कहीं पर भी क्रिश्चियनिटी में देख लो तो क्रिश्चियनिटी में ईसाई धर्म में कम से कम सबसे ज़्यादा अगर पढ़ने का रास्ता खुला है तो क्रिश्चियन धर्म में है। और उसके बाद मैं जिस आदमी उसी दवा मरज की दवा खोजता है जिसका वो पीड़ित है, मैं तो पीड़ा का दर्द हूँ, पीड़ित हूँ दलित हिंदू समाज से, तो मैं तो हिंदू के बारे में बात करूँ, दूसरे के बारे में आओ रे बैल मुझे मार, मैं क्यों उसको न्योता दूँ भाई, जिससे मेरा कोई लगाव नहीं है। मेरा लगाव है आदि धर्म से, आदि धर्म था, आदि धर्म पूरे उसमें था, समाज का धर्म पूरे डिप्रेस क्लास का था।
सनातनी धर्म जो अरे है तो आदि धर्म है, सनातन धर्म है तो बुद्ध धर्म है, गौतम बुद्ध से लेकर के उससे पहले भी चले जाओगे जहां से गौतम बुद्ध ने उस दर्शन को लिया है। मक्खली घोषाल, ये गौतम बुद्ध से पहले थे, मक्खली घोषाल थे जिन्होंने आजीवक धर्म को वो किया था, जो बाद में चल करके आदि धर्म के रूप में हुआ मक्खली घोषाल।
भगवान बुद्ध को मानते हैं आप?
और भगवान बुद्ध को कौन नहीं मानता, क्यों नहीं मानेंगे भाई?
तो वो कहते हैं ना कि विष्णु, भगवान विष्णु के दसवें अवतार हैं वो तो।
तो भ-, भगवान विष्णु के अवतार जिसको हमने देखा नहीं उसको हम मान ले अपने माता पिता ही कैसे हो सकता है? विष्णु को तो से आदमी पैदा होता है कि पुरुष पैदा, किसने देखा विष्णु को? ब्रह्मा विष्णु महेश कौन थे? जमीन पे कोई मिला था? किसी को पता है? सब, सब जो कल्पनाओं पर आधारित चीज को उनके अवतार बना दिया। तो कम से कम गौतम बुद्ध का तो इतिहास मिलता है, गौतम बुद्ध का तो जो है परिवार मिलता है। वो तो एक तरह से वो सभ्यता कह लो, प्राचीन सभ्यता जो है, जो है Indus valley, Indus valley civilization से ये सब जोड़ के देखो तुम लोग। और इंडस वैली में भी कमेरा वर्ग था, वही लोग थे जो लोग आज की जो तुम कहोगे शहरों की परिकल्पना, शहरों की संरचना, रोड का कंस्ट्रक्शन इंडस वैली में था। वो कौन थे? वो तो सब के सब यहाँ के मूल निवासी थे। तुम्हें मैं बता रहा हूँ कि पढ़ो और ढूंढो कि जनगणना में था कि नहीं कि छप्पन पूरे देश में आदि धर्म सम्मेलन हुए थे और छप्पन में एक आदि धर्म सम्मेलन जो इलाहाबाद में 1800 और उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय आदि धर्म सम्मेलन हुआ था, जिसमें उस जमाने से ये ईरान तक के लोगों के आने का वो मिला हुआ है, प्रमाण है कि ईरान तेहरान तक के लोग आए थे, कराची से लोग आए थे, लाहौर से लोग आए थे, कलकत्ता से लोग आए थे, ढाका से लोग आए थे, लोग पंजाब से आए थे, लोग सेंट्रल प्रोविंस से आए थे। इतने बड़े बड़े सम्मेलन थे और वो किसी भी सूरत में वो जाति पर आधारित सम्मेलन जिसमें आज का पिछड़ा वर्ग भी था, जिसमें आज का आदिवासी भी समाज था, जिसमें आज का जो है क्या नाम है अनुसूचित जाति का समाज था, सब के सब समाज थे। आदि धर्म जो आदिकाल से है, सृष्टि की संरचना हम कह सकते हैं कि इनको सबसे बड़ी चीज वो कभी पत्थरों की पूजा नहीं करते थे, वो प्रकृति से रिलेटेड, जिससे जो है पूरे यानी शरीर का संचालन, जिससे ब्रह्मांड का संचालन होता है, उसमें वो विश्वास करते थे। जैसे सूरज की पूजा, सूरज की पूजा किस लिए? सूरज की किरणें ऊर्जा क्या क्या देती है, एनर्जी कौन कौन सी उसमें मिलती है, ये सब करते थे। फसलों की पूजा, फसल से हमारे अन्न का वो होता था। उसके बाद वो पूजा जितने भी होते, फसल कटती थी, फसल लगती थी, सबकी वो पूजा करते थे। हम अपने जानवरों की पूजा करते थे। जानवरों की पूजा का मतलब वो हमारे खेती के वो जो वो सहायक होते थे जानवर खेती करने के लिए।
तो इसलिए उस धर्म के सिवा
आप मूल निवासी की बात कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये उठता है कि हिंदू राष्ट्र के नाम पर बाबा के दरबार में लाखों की भीड़ कैसे लग जाती है फिर?
भाई बाबा के दरबार में यहाँ जो है गलतफहमी का शिकार, देखो जो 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 दिखता है वो बिकता है।
ज्यादातर तो मूल निवासी है ना उसमें।
अगर तुम अवैध धंधे शुरू कर दो तो तुम्हें उसमें बचत ज्यादा होगी, रुपया ज्यादा मिलेगा। बुद्ध धर्म क्यों खत्म हो रहा है? क्योंकि दर्शन है, सिद्धांत है, वैज्ञानिकता पर आधारित है, इसलिए उसके पास लोग जो है कम डोनेट करते हैं, कम खर्चा करते हैं। लोग अपने स्वतः अपने जितना जो संसाधन होता ले आते हैं, देते हैं और खर्चा करते हैं। लेकिन ये बाबाओं के मठ में सबका एट्टी जी देख लो, सबका एफ सी आर ए देख लो, सबका ट्वेल्व ए सी देख लो, और नहीं तो थर्टी फाइव ए सी देख, सब बाबा लेके बैठे हुए व्यापार कर रहे हैं। विदेशों से कितना धन इन सबों के लिए आ रहा है हिंदू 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 के नाम पर। तो इन विदेशों से सारे लोगों का केवल यह लोग अपने खाता अपने खाता वही बता दें भारत सरकार के पास कितना पैसा है, उससे ज्यादा हमारे मंदिरों के पास पैसा है। और मंदिरों के पास अकूत संपत्ति, अथाह संपत्ति है। और ये तुमको दिखा रहा हूं, ये बहुजन स्वराज घोषणा पत्र, इसमें एक एक महीने की, एक एक दिन की मंदिरों की कमाई इसमें लिखा हुआ है कि कितने मंदिर हैं पूरे देश में, कितनी कमाई है, कितने क्या है, ये पूरे के पूरे तुम्हारे मंदिरों की कमाई अगर तुमको, तुम लोगों को इस पे पढ़ना हो तो पूरे के पूरे इसमें पूरे देश के मंदिरों में इतनी संपत्ति जो है पूरे भारत सरकार के जो है ट्रेजरी में नहीं होगी जितनी संपत्ति इन मंदिरों के पास है। ये देखते चलो, ये पूरे के पूरे ये मंदिरों का, मंदिरों की बड़ी बड़ी एकदम पूरी की पूरी ये कितने प्रतिशत, कितने रुपए, कितने इनके पास है। दावे के साथ कह रहा हूं कि भारत सरकार की ट्रेजरी में जितना खाते में जितना संसाधन, जितना रुपया नहीं होगा उतना ही मंदिरों के पास। ये सब के सब अवैध व्यापार के लिए होते हैं। एट्टी जी, एफ सी आर ए जितने भी लोग कर, वो करते हैं, आज देख डालो मैक्सिमम शेड्यूल कास्ट के F C R A, backward class के संस्थाओं के एफ सी आर ए बंद कर दिए गए। सब के सब एक जाति विशेष के अधिकांश जो एफ सी आर ए और जिस पे विदेशी धन लेने का होता होगा। क्रिश्चियन समाज का देख लो, उनके एफ सी आर ए बंद कर दिए गए हैं, रोक दिए गए हैं। बोलने की आजादी लोगों की बंद के, जो प्रजातंत्र में कहते हैं कि सरकारें तभी चलती हैं जब उनका विपक्ष मजबूत होता। यहां आवाज दबा करके विपक्ष को खत्म कर दिया गया, स्वतंत्र आवाज एकदम सप्रेस कर दी गई। जो छात्र संघ चलते थे, छात्र संघ के आंदोलन खत्म कर दिए कि छात्र संघ कहीं नहीं चल रहा। जो, जो लेबर यूनियन, जो वर्कर्स यूनियन चलती थी, वो सारे के सारे ठप कर दिए गए। और यहां पर जितने, चाहे प्रदेश की सरकार हो चाहे केंद्र की सरकार हो, केवल और केवल झूठे के झूठे वादे वादे कर रही है और उसमें किसी को अभी तक ये कह लो कि हम समझाने में फेल हो गए कि भारत सरकार, हम कह रहे हैं बीस किलो किसी को अनाज मिल रहा, हम कह रहे हैं कि एक किलो नमक मिल जा रहा, एक किलो तेल, एक लीटर तेल मिल जा रहा, क्या इससे किसी परिवार का गुजर बसर हो जाएगा? महंगाई कितने गुना बढ़ी, कोई पूछ रहा? लोग कराह रहे हैं, लोग चिल्ला रहे हैं, लेकिन कोई बोल नहीं पा रहा, क्योंकि हमारी आत्मा मर चुकी है।
2024 की तैयारी शुरू हो गई है तो कैसे देख रहे हैं? पटना में 23 जून को महारैली है, लगता है कि विपक्ष एकजुट हो जाएगा बीजेपी के खिलाफ?
विपक्ष अगर एकजुट नहीं हो रहा, इसका मतलब है कि वो बीजेपी को चाह रहा।